नमस्कार, मैं Dr. Nivedita आज आपसे बात करूंगी रात में बच्चों को जब सांस लेने में डिफ़िकल्टी होती है तो वो आखिर कैसे हमें पता चलता है कि वो अस्थमा है और उसे कैसे हम डिफरेंशियल डायग्नोसिस मतलब अदर बीमारियों से हम कैसे उसे अलग साबित कर सकते हैं और उसका Treatment हम क्या प्लान करेंगे। तो जी हाँ, बच्चों में अस्थमा हर एज में पाया जाता है। जब वो टॉडलर होते हैं, पैदा होते हैं, जब वो चलते हैं, बोलते हैं, पाँच साल की एज तक सबसे ज़्यादा अस्थमा की जो प्रॉब्लम्स आती हैं वो बच्चों में होती हैं। इसको जानना पहचानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि बच्चे अपनी तकलीफ़ ज़ाहिर नहीं कर सकते, बच्चे अपनी तकलीफ़ को बता नहीं सकते। तो जो उनकी साइन एंड Symptoms हैं, जो उनकी एक्टिविटीज़ हैं, उसी के बेसिस पे हम ये पता करते हैं कि उन्हें क्या प्रॉब्लम है और उसके अकॉर्डिंगली उन्हें ट्रीट किया जाता है। जब बच्चे बहुत छोटे होते हैं तो उनकी प्रॉब्लम को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज हम उसी बारे में बात करेंगे कि क्या बच्चों को रात में अस्थमा की डिफ़िकल्टी हो सकती है, क्या रात में ही अस्थमा की डिफ़िकल्टी हो सकती है, उसके साइन, Symptoms, उसको डिफरेंशियल डायग्नोसिस हम कैसे करेंगे, अदर बीमारियों से अलग कैसे करेंगे और उसका हम Treatment कैसे प्लान कर सकते हैं। अगर आपका बच्चा छोटा है और वो अपनी जो डेली एक्टिविटीज़ हैं उसकी एनर्जी के लेवल से वो जैसे करता है उससे कम कर रहा है, सांस लेने में उसे दिक्कत हो रही है, सांस आने और जाने में गड़गड़ाहट की आवाज़ आ रही है, उसको चेस्ट में कंजेशन है, आपको लग रहा है कि उसको चेस्ट में पेन हो रहा है, स्टिफनेस हो रही है, तो आपको इमीडिएटली ये चेक कर लेना चाहिए कि कहीं मेरे बच्चे को अस्थमा की प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है। सबसे इम्पॉर्टेंट साइन अगर आप चेक करना चाहेंगे कि बच्चों को अस्थमा की प्रॉब्लम है या नहीं, उसके आप एब्डोमेन को देख के कर सकते हैं। जब बच्चा सांस बार बार ले रहा है, एक नॉर्मल जो टाइम होता है 16 से 18 बार सांस लेने का एक मिनट में होता है, एक छोटे बच्चे का 24 तक जा सकता है, लेकिन अगर ये इससे ज़्यादा बार जा रहा है, अगर पेट बार बार फूल रहा है और पतला हो रहा है, बच्चे के चेहरे पे नीलापन या पीलापन आ रहा है, या उसकी किसी भी चीज़ में मन नहीं लग रहा है, बच्चा जितना एक्टिव है उससे कम एक्टिव है इस समय, तो आपको ये समझ लेना चाहिए कि बच्चे को कोई परेशानी है और आपको अगर प्रॉब्लम समझ में नहीं आ रही है तो इमीडिएटली नियर बाय हॉस्पिटल में आपको रन करना चाहिए। इसके साथ में बच्चों को कई बार रात को प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, मतलब बच्चा दिन भर एक्टिव है, ये किसी भी एज में भी प्रॉब्लम हो सकती है, एक एडोलेसेंस को प्रॉब्लम हो सकती है, ग्रोन अप चाइल्ड को प्रॉब्लम हो सकती है, ऐसे भी बच्चे को प्रॉब्लम हो सकती है जो प्रॉपरली बोल रहा है, बात कर रहा है, अपनी प्रॉब्लम को बता पा रहा है, लेकिन रात में सोते वक्त अचानक बच्चा उठ जा रहा है, उसको प्रॉपर नींद नहीं आ रही है, तो ये एक क्लियर साइन एंड सिम्टम है कि बच्चे को Nocturnal asthma है। नॉक्टर्नल मतलब सिर्फ रात को ही उसको अस्थमा का अटैक आ रहा है। अगर ऐसा है तो आपको इमीडिएटली चेक करना चाहिए, डिफरेंट टेस्ट अवेलेबल हैं, उससे पता कर लेना चाहिए। अब आपको ये भी जानना ज़रूरी है कि क्या ये Nocturnal asthma ही है। इसके लिए आपको दो तीन और बीमारियां हैं जिससे आप इसको चेक करेंगे कि कहीं ये इस तरीके की प्रॉब्लम्स तो नहीं है। जैसे किसी बच्चे को एंग्जाइटी है या किसी अचानक से सपने में कोई ऐसी चीज़ें देख रहा है जो बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी वाली हैं या बहुत ज़्यादा वो डिप्रेशन में है, तो उस समय भी वो रात को अचानक से उठ सकता है। ऐसा भी हो सकता है रात में किसी एक हार्मोन्स होते हैं आपकी बॉडी में, तो बच्चे की हार्मोन्स में फ्लक्चुएशन हो रहा है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है। तो आपको ये जान लेना ज़रूरी है कि बच्चे को कोल्ड एंड कफ भी साथ में है या सिर्फ इस वजह से उसको रात में प्रॉब्लम हो रही है। तो Nocturnal asthma को जानना समझना ज़रूरी है। इसके साइन एंड Symptoms बहुत सिंपल हैं। आपको मैंने बार बार बताया कि बच्चे को सांस में लेने में दिक्कत होती है। जब आप उसके चेस्ट के पास जाके सुनेंगे तो पेरेंट्स भी बताते हैं या बच्चे को खुद पता चलता है कि सीटी जैसी आवाज़, जिसे हम wheezing बोलते हैं, इस तरीके की आवाज़ बच्चे के सांस लेने पे आ रही होती है। बहुत पीसफुल स्लीप में नहीं होता है बच्चा, बार बार नींद से नींद उसकी उखड़ती रहती है। तो ये एक क्लियर साइन एंड Symptoms हैं जो बताते हैं कि बच्चे को अस्थमा है और रात में होने वाला अस्थमा है। अगर आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो कई सारे वो आपके टेस्ट करवाते हैं, जैसे spirometry test, pulmonary function test, या फिर आपके लंग्स कैसे काम कर रहे हैं, L F T lungs function test करवाते हैं। इसके साथ में आप पीक एक्सपायरेटरी वॉल्यूम को चेक करने के लिए एक छोटा सा इंस्ट्रूमेंट आता है, आप वो भी चेक कर सकते हैं। उससे आपको पता चलेगा कि शायद इसी वजह से आपको प्रॉब्लम हो रही है, अस्थमा की प्रॉब्लम हो रही है। पीक एक्सपायरेटरी फ्लो यानी पी ई एफ जो है वो कम हो जाता है जब अस्थमा की प्रॉब्लम होती है। ऐसे बच्चे जिनको सिर्फ रात में प्रॉब्लम हो रही है उनका पी ई एफ सुबह और दोपहर को नॉर्मल रहता है, जबकि रात में अगर वो दोबारा ये टेस्ट करें तो शायद पी ई एफ आपको कम मिलेगा। अगर आपका पी ई एफ नॉर्मल है मॉर्निंग में तो ये नहीं मानेंगे कि अस्थमा नहीं है। रात में ये प्रॉब्लम चेक करके दोबारा आप चेक करेंगे कि शायद Nocturnal asthma है, मतलब सिर्फ रात को ही बच्चे को प्रॉब्लम हो रही है। ऐसा होता क्यों है? कई सारे रीजंस हो सकते हैं। शायद बेड पे जो कई सारी डस्ट एंड डर्ट हैं उसके क्लोज कांटेक्ट में आप आ रहे हैं, बच्चा उसके लिए सेंसिटिव है, इसीलिए रात में अस्थमा हो रहा है। या जैसे मैंने आपको बताया हार्मोन्स, कॉर्टिसोल हार्मोन्स आपकी बॉडी में इन्फ्लामेशन को नहीं होने देता है, लेकिन कॉर्टिसोल हार्मोन रात को धीरे-धीरे कम होने लगता है और सुबह तीन से चार बजे के टाइम पे कॉर्टिसोल सबसे ज़्यादा कम हो जाता है, जिसकी वजह से सूजन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और यही टाइम होता है जब किसी बच्चे को रात में Nocturnal asthma का अटैक आ रहा है। तो आप अगर चेक करेंगे तो रात में ही प्रॉब्लम क्यों हो रही है, इसके कई सारे रीजंस हैं।
बच्चों में ये पता चल जाता है क्योंकि पेरेंट्स उनके साथ में हैं, हर एक्टिविटी को चेक कर रहे हैं, तो आप कहीं ना कहीं फाइंड आउट कर लेते हैं कि बच्चे को सांस में प्रॉब्लम हो रही है और आप उसे चेक करवा के ट्रीटमेंट्स प्लान कर लेते हैं। लेकिन जो एडोलेसेंस बच्चे हैं, जो थोड़े बड़े हो चुके हैं, वो अपनी प्रॉब्लम को समझ नहीं पाते और पेरेंट्स भी कई बार चेक नहीं कर पाते और कई बार ये अननोटिस्ड रह जाता है कि बच्चे को Nocturnal asthma की प्रॉब्लम है। धीरे धीरे जब ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ती है तब आपको डायग्नोस होता है। अगर बच्चे को इसी तरीके की कोई डिफ़िकल्टी आ रही है तो सारे चेकअप्स करवाएं, एक्सरेज करवाएं, you will get to know कि प्रॉब्लम अस्थमा की है। और जैसे ही आपको पता चलता है प्रॉपर ट्रीटमेंट्स जो हम बार बार डिस्कस करते आ रहे हैं, इम्यूनिटी पे काम करने की रिक्वायरमेंट है, आप वो काम करें। अगर हम एलोपैथ की बात करें तो वो लोग इन्हेलर्स या फिर स्टेरॉइड्स या फिर ब्रोंकोडायलेटर्स देते हैं, जिससे बच्चे की जो कंडीशन है वो सिम्टोमेटिक रिलीफ मिल जाता है, कंप्लीट रिलीफ नहीं मिलता है। मतलब प्रॉब्लम आई, उसको उस समय के लिए थोड़ी देर के लिए शांत कर दिया गया और प्रॉब्लम ठीक हो गई। लेकिन यही प्रॉब्लम को अगर आपको परमानेंट ठीक करना है तो आपको आयुर्वेद के थ्रू जाना चाहिए, आपको ये जानना चाहिए कि कॉज क्या है और उसके ऊपर आपको काम करना चाहिए, अपने Treatment पे, अपनी इम्यूनिटी पे आपको काम करना चाहिए। तो आज मैंने आपको बताया कि किस तरीके से बच्चों को Nocturnal asthma यानी सिर्फ रात को ही प्रॉब्लम हो सकती है अस्थमा की, आप उसको कैसे डिफरेंट अदर प्रॉब्लम से रूल आउट कर सकते हो, पहचान सकते हो कि उसे इसी समय इसी तरीके की प्रॉब्लम है, उसके साइन एंड Symptoms क्या होते हैं और आप कैसे उसका Treatment प्लान करके उसको ठीक तरीके से ठीक कर सकते हैं। इसी तरीके की कुछ इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशंस लेके मैं आपके पास फिर से प्रस्तुत होंगी। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।